नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हैं डीबी धामा के साथ। कुछ किसान भाई शरदकालीन गन्ने की बुआई करने जा रहे हैं तो उन्हें अपने गन्ने की फसल में इन दोनों में से डीएपी या सिंगल सुपर फास्फेट दोनों में से कौन सा डालना चाहिए ताकि उन्हें अच्छे से पैदावार मिल सके और कौन सा देने में ज़्यादा अधिक लाभ है, इस बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए किसान भाई शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो जान लेते हैं कि इन दोनों में अंतर क्या क्या है, कौन कौन से पोषक तत्व इन दोनों में हैं और कौन से नहीं है। इस बारे में अगर हमें अच्छे से जानकारी हो जाती है तो हम अपनी गन्ने की फसल में डालकर इनसे ज़्यादा फ़ायदा ले सकते हैं। तो किसान भाइयों चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डीएपी की। ये दानेदार में आती है और अधिकतर हम इसे अपने गन्ने की फसल में जब हम अपने गन्ने की बुआई कर चुके होते हैं तो उसके बाद गन्ने के टुकड़ों के ऊपर इसको हम डाल देते हैं। इस तरीके से हम इसका उपयोग करते हैं। लेकिन सिंगल सुपर फास्फेट दानेदार भी आता है और पाउडर के रूप में भी आता है और अधिकतर हम इसे अपनी आखिरी जुताई जब हम अपना खेत तैयार कर रहे होते हैं, आखिरी जुताई के वक्त अपने खेत में डालकर पाटा लगा देते हैं और उसके बाद अपने गन्ने की बुआई करते हैं। अब बात कर लेते हैं इनमें पोषक तत्वों की कि सिंगल सुपर फास्फेट में कौन से तो पोषक तत्व हैं और डीएपी में कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डीएपी की। तो किसान भाइयों नाइट्रोजन की मात्रा डीएपी में 18 परसेंट होती है और सल्फर 0 परसेंट होता है, फास्फेट 46 परसेंट और कैल्शियम की मात्रा 0 परसेंट होती है। अब बात करते हैं किसान भाइयों हम सिंगल सुपर फास्फेट की। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा 0 परसेंट होती है और सल्फर की मात्रा 11 परसेंट, फास्फेट की मात्रा 16 परसेंट और कैल्शियम की मात्रा 19 परसेंट होती है। तो किसान भाइयों जैसा मैंने आपको बताया कि सिंगल सुपर फास्फेट में नाइट्रोजन की मात्रा 0 परसेंट होती है और डीएपी में नाइट्रोजन की मात्रा 18 परसेंट होती है। अगर हम सिंगल सुपर फास्फेट में थोड़ा यूरिया मिला लेते हैं तो ये बन जाती है डीएपी, क्योंकि किसान भाइयों यूरिया खाद में नाइट्रोजन की मात्रा 46 परसेंट होती है। लेकिन किसान भाइयों यहाँ पर एक परेशानी और आ जाती है, हम इसमें यूरिया खाद मिलाकर हम इसे डीएपी का रूप तो बना देते हैं, लेकिन अगर हम 10 केजी, मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, 10 किलो आप डीएपी अपने खेत में डाल रहे हैं तो इसकी सिंगल सुपर फास्फेट की मात्रा आपको कम से कम 25-30 किलो लेनी पड़ेगी और उसमें कम से कम जो है 8 से 10 किलो आपको यूरिया खाद मिलाना पड़ेगा, तब ये जाकर 10 केजी डीएपी के बराबर हो जाता है। किसान भाइयों यहाँ पर मैं आपको बहुत ही सादा और सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ। अगर आप 10 किलो डीएपी लेते हैं तो इसके लिए आपको लेना पड़ेगा 4 गुना सिंगल सुपर फास्फेट, यानी कि 30 किलो सिंगल सुपर फास्फेट और 10 किलो उसमें आपको यूरिया मिलाना पड़ेगा, तब जा कर के ये बराबर हो जाता है। लेकिन यहाँ पर किसान भाइयों इसमें पोषक तत्वों की मात्रा अधिक हो जाती है, तो इसलिए आप सिंगल सुपर फास्फेट ही दे सकते हैं और आगे आपकी मर्जी है किसान भाइयों, जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप दे सकते हैं। और किसान भाइयों चलते चलते आपके साथ में एक बात और शेयर करना चाहता हूं कि आप अपने गन्ने की जो बुआई कर रहे हैं उसमें गोबर खाद की मात्रा आप अवश्य लगाएं।
ज़्यादा से ज़्यादा लगाने की कोशिश करें, क्योंकि ये जो हमारी गन्ने की फसल होती है किसान भाइयों, ये दो वर्षों के लिए उगाई जाती है। एक बार हम इसकी बुआई कर देते हैं तो दो साल तक हमारे खेत में ये बनी रहती है। ये जो हम उर्वरक वगैरह डालते हैं, इनकी मात्रा तो हम बाद में भी समय समय पर देते रहते रहते हैं, लेकिन गोबर खाद की मात्रा आप दो साल में केवल अभी दे सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी गन्ने की फसल काफ़ी अच्छे से बढ़वार करे और गन्ने की मोटाई भी काफ़ी अच्छे से हो, तो गोबर की खाद की मात्रा आप ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश करें। तो ये थी किसान भाई आज की जानकारी। जानकारी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक नई जानकारी के साथ किसान भाई अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक सभी किसान भाइयों को नमस्कार।